आखिरकार लंबे समय से जिस बात का इंतजार था वो आज पूरा होने जा रहा है। देश का केंद्रीय bank Reserve Bank of India देश की Digital currency यानी डिजिटल रुपया का आज पहला पायलट परीक्षण शुरू करने जा रहा है। Digital currency के पायलट प्रोजेक्ट में नौ बैंक गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में लेन देन के लिए इस Digital currency का इस्तेमाल करेंगे। इसे सेंट्रल बैंक Digital currency यानी सी बी डी सी का नाम दिया गया है और भारत की ये पहली Digital currency आपके लिए बहुत कुछ बदलने वाली है। RBI के इस Digital currency ई रुपया के इस्तेमाल से विदेशों में पैसा भेजने में आसानी होगी और मनी लॉन्ड्रिंग मामलों में कमी आएगी, ऐसा माना जा रहा है। आतंकी घटनाओं के लिए हो रही फंडिंग पर भी रोक लगेगा। वहीं काले धन को पनपने से रोकने में भी ई रुपया कारगर साबित होने वाला है। ऑनलाइन बैंकिंग में लगातार हो रही धोखाधड़ी और क्रिप्टो करेंसी की तोड़ RBI की तरफ से लॉन्च हो रहा ई रुपया एक विकल्प के तौर पर देखा जा रहा है। सेंट्रल बैंक Digital currency को ई रुपया का नाम दिया गया है। क्रिप्टो करेंसी में सबसे ज्यादा प्रचलित बिटकॉइन की तरह ई रुपया का भी अपना लोगो होगा। आम जनता की पहुंच में होगा ई रुपया। लॉन्चिंग के समय इस ई रुपया को आप ई वॉलेट में भी रखकर बैंकों द्वारा चलाई जा रही तमाम सुविधाओं और ऑफर्स का फायदा उठा सकते हैं। इसे एक वाउचर के तरीके से भी इस्तेमाल किया जा सकेगा। सेंट्रल बैंक Digital currency के लिए सबसे पहले चरण में नौ बैंकों को चुना गया है जो Digital currency में लेन देन शुरू करेंगे। इनमें State Bank of India, Bank of Baroda, Union Bank of India, H D F C, I C I C I, Yes Bank, I D F C First Bank, H S B C और कोटक महिंद्रा बैंक को चुना गया है, जहां से सेंट्रल बैंक Digital currency की शुरुआत हो रही है।